Hello friend, welcome to our channel Gyan for exam. आज की इस वीडियो में हम सब जानेंगे जो हमारी सीरीज चल रही थी, आप सबको पता है हमने एक नई सीरीज शुरू की है दस का दम। इस दस का दम में हम लोग करते ये हैं कि डेली आपको दस प्रश्न दिए जाते हैं भिन्न भिन्न सब्जेक्ट से, और किसी दिन आपके किसी एक स्पेशल सब्जेक्ट से रहते हैं, और जहां पर हम लोग वैसे प्रश्नों को करते हैं जो एग्जाम ओरिएंटेड यानी कि कह सकते हैं लतखोर प्रश्न। लतखोर प्रश्न यानी कि जो हमेशा आते रहते हैं या सभी एग्जाम में। तो आज ये हमारा तीसरा नंबर सेट होगा। इससे पहले दो और करा दिए गए हैं, आप लोग नहीं देखे हैं तो जाकर के ज़रूर देखेंगे, दस का दम प्लेलिस्ट में आपको मिल जाएंगे। यहाँ पर आपको कहने के लिए सिर्फ दस प्रश्न होते हैं, पर हम आपको इसके जितने भी ऑप्शंस होते हैं उसे भी डिस्क्राइब करते हैं, यानी कि दस प्रश्न में आपको लगभग पच्चीस से तीस प्रश्न जानने के लिए मिलते हैं। तो वीडियो को लास्ट तक देखें और हमारे साथ बने रहें, और आखिरी में आपको कमेंट करके बताने होंगे कि आपको दस में टोटल कितने सही हुए। अगर आप इसमें दस में सात भी सही करते हैं तो आपकी परफॉर्मेंस अच्छी है। तो आइए चलेंगे पहले प्रश्न की ओर। उससे पहले आप लोगों के लिए एक नया ऑफर आ गया है, नई बैच स्टार्ट हो रही है बीस मई से Bihar daroga पीटी के लिए, जहां पर ये हमारी जो इससे पहले भी और सारी बैचेज चल रही है, नई बैच बीस मई से आ रही है होमवर्क सीरीज की, जो कि पहली बार हमारे एप्लीकेशन पे कराई जाएगी। तो आप हमारा एप्लीकेशन ज़रूर डाउनलोड कर लें, नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक दी गई है, या फिर आप Google playstore में जा कर के Gyan for exam application search करेंगे, आपको मिल जाएगा, आप वहां ज़रूर ज्वाइन कर लें। इसमें आपको दिए जा रहे हैं जो स्पेशल हैं वो उसमें डेली आपको लाइव क्लासेज होंगे एक से दो घंटे की, डेली पीडीएफ है, वीकली टेस्ट है, लाइव डिस्कशन है, डॉट सेशन होते हैं, ग्रुप डिस्कशन होते हैं, साथ ही साथ और भी आपको इम्पॉर्टेंट पीडीएफ दिए जाते हैं। तो आप लोग जुड़े। साथ में आप लोगों के लिए एक ऑफ़र भी है, जो लोग आप पांच फ्रेंड एक साथ हमारे साथ ज्वाइन करते हैं वो उनके लिए दस परसेंट एक्स्ट्रा डिस्काउंट दी जाती है। अगर आप पाँच दस इस तरह से लेकर आते हैं तो आपको दस परसेंट की एक्स्ट्रा डिस्काउंट दी जाएगी। उसे भी आप उसके फ़ायदा लेने के लिए आप एप्लीकेशन को डाउनलोड करें। वहां पर आप अपने पांच मित्र को एक साथ लॉगिन करने के बाद आप हमें व्हाट्सएप पे मैसेज करेंगे। हमारा नंबर है seven six five four nine five double seven one nine. यहाँ पर आपको मैसेज करने के बाद आपको एक स्पेशल कोड दी जाएगी, जहाँ पर आपको दस परसेंट की डिस्काउंट मिल जाएगी। तो आप सभी लोग हमारे साथ जुड़ें और नए बैच में ज़रूर एप्लीकेशन को डाउनलोड कर लेंगे। नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक दी गई है और इसका पीडीएफ भी आपको वहीं पर मिल जाएगा।
तो आइए देखते हैं आज का पहला प्रश्न क्या है। आप हर एक प्रश्न के लिए दो से तीन सेकंड का समय लेंगे और सही आंसर करेंगे। पहला प्रश्न है, मजहरनामा की घोषणा अकबर ने किस वर्ष की थी? मजहरनामा की घोषणा अकबर द्वारा की गई थी, जिसकी पंद्रह सौ उन्यासी ईस्वी में, ऑप्शन नंबर बी पंद्रह सौ उन्यासी ईस्वी में अकबर द्वारा मजहरनामा की घोषणा की गई थी। अगर हम अदर ऑप्शन की बात करें तो पंद्रह सौ पचहत्तर, पंद्रह सौ पचहत्तर ईस्वी में ही अकबर ने इबादत खाना की स्थापना किया था। पंद्रह सौ बिरासी की बात करें तो पंद्रह सौ बिरासी ने एक धर्म चलाई थी, दीन ए इलाही। दीन ए इलाही धर्म को चलाने वाला अकबर पंद्रह सौ बिरासी में इसकी घोषणा करता है और पंद्रह सौ पचासी ईस्वी में इसके द्वारा राजधानी को लाहौर स्थानांतरित की जाती है। तब आप ये बताएंगे कि अकबर जो है कहाँ से अपनी राजधानी को लाहौर लेकर के गया था। आंसर कमेंट बॉक्स में आप टाइप करेंगे। चलते दूसरे प्रश्न की ओर। आज का दूसरा प्रश्न है, बहुत ही इंपॉर्टेंट है और हमेशा एग्जाम में ये पूछे जाते हैं और लोग गलती भी करते हैं, आप सही कीजिएगा। देखिए प्रश्न है, किस प्रसिद्ध शासक ने कलिंग को मगध क्षेत्र में मिलाया था? ध्यान देंगे, किस प्रसिद्ध शासक ने कलिंग को मगध क्षेत्र में मिलाया था? तो मगध क्षेत्र में मिलाने वाला जो है वह है नंद वंश का शासक महापद्मनंद। जबकि बहुत सारे लोग गलती ये करते हैं कि सीधे अशोक को आंसर करते हैं, तो अशोक जो था वह कलिंग को मगध में मिलाया नहीं था, वह कलिंग का युद्ध लड़ा था, जो कि इसका वर्णन तेरहवें शिलालेख में मिलता है। अग और भी ऑप्शन की बात करें तो उदयन की बात करें तो उदयन जो है यह पाटलिपुत्र नगर को बसाया था। उसके साथ साथ चंद्रगुप्त मौर्य की बात करें तो यह मौर्य वंश का संस्थापक था। मौर्य वंश का संस्थापक जिसने नंद वंश का ही जो शासक था घनानंद, उसे हरा करके बनाया था। चलिए तीसरे प्रश्न की ओर। तीसरा प्रश्न कहता है, कठोपनिषद किस वेद का उपनिषद है? यहाँ वेद हो जाएगा, कठोपनिषद किस वेद का उपनिषद है? तो कठोपनिषद जो है यह मुख्य रूप से यजुर्वेद का उपनिषद है। ठीक है, यजुर्वेद की ही जो शतपथ ब्राह्मण है, शतपथ ब्राह्मण यह यजुर्वेद की ही है। अगर हम बात करें ऋग्वेद की तो ऋग्वेद में पुरुष सूक्त का वर्णन मिलता है, ऋग्वेद में पुरुष सूक्त का वर्णन मिलेगा। सामवेद की बात करें तो सामवेद में सामवेद को संगीत का जनक कहा जाता है। और अथर्ववेद, जिसे हम आपके जितने प्रेम प्यार और आपकी गर्लफ्रेंड के बारे में, जादू टोना के बारे में जो बताता है, ये आपके अथर्ववेद में ही पता चलती है। यानी कि प्रेम प्यार, जादू टोना, मोह माया सभी कुछ आपके अथर्ववेद में वर्णित है।
अगला प्रश्न है हमारा आज का मोस्ट इंपॉर्टेंट, सर्वप्रथम स्वराज शब्द का प्रयोग किसने किया था? यहाँ पर भी लोग फंसते हैं तो ध्यान से समझेंगे। सर्वप्रथम स्वराज शब्द का प्रयोग किसने किया था? तो दादा भाई नौरोज, सॉरी माफ करेंगे, दयानंद सरस्वती ने। देखिए मैं खुद फंस गया इसमें। सर्वप्रथम स्वराज शब्द का प्रयोग जो किया था दयानंद सरस्वती ने किया था, जबकि दादा भाई नौरोजी ने उन्नीस सौ छः, उन्नीस सौ छः की कांग्रेस की कलकत्ता अधिवेशन में स्वराज शब्द की मांग रखी थी, है ना। स्वराज शब्द का, स्वराज की मांग रखने वाले कौन थे? तो वह थे दा, दादा भाई नौरोजी। महात्मा गांधी के बारे में आप जानते हैं, चंपारण सत्याग्रह, भारत छोड़ो आंदोलन, करो या और मरो की नारा, ये सभी दिए गए थे। उसके बाद राजा राम मोहन राय की बात करें तो इन्हें पुनर्जागरण की पितामह के नाम से जाना जाता है। एक चीज़ याद रखेंगे दयानंद सरस्वती से कि दयानंद सरस्वती को भारत का मार्टिन लूथर के नाम से भी जाना जाता है। चलिए अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न है हमारा आज का, जिल ए इलाही, जिल ए इलाही की उपाधि किस शासक ने धारण किया था? तो जिल ए इलाही की जो उपाधि धारण किया था यह बलबन ने किया था। ऑप्शन नंबर हमारा सी हो जाएगा, है ना। बाजार नीति किसने अपनाया था? अलाउद्दीन खिलजी ने अपनाया था। सर्वाधिक नहरों की खुदाई किसने किया था? मोहम्मद बिन तुगलक ने किया था। और गयासुद्दीन तुगलक कौन है? तो तुगलक वंश का संस्थापक है। चलिए आगे, अगला प्रश्न मोस्ट इंपॉर्टेंट, यहाँ से आपको कुल चार प्रश्न हैं, चार प्रश्न हम बताएंगे। चारों प्रश्न को आप ध्यान में रखेंगे। सबसे पहला जो प्रश्न कहता है कि अद्वैतवाद सिद्धांत के प्रतिपादक कौन है? अद्वैतवाद सिद्धांत के प्रतिपादक कौन हैं? तो वह हैं शंकराचार्य। बाकी अगर और बात करें, हम इसके पोस्टमार्टम करें तो यहाँ पर आपको दिख रहा है माधवाचार्य। माधवाचार्य जो है इन्हें द्वैतवाद के प्रतिपादक के नाम से जाना जाता है। माधवाचार्य को द्वैतवाद के प्रतिपादक, शंकराचार्य को अद्वैतवाद के प्रतिपादक। रामानुजाचार्य की बात करें तो रामानुजाचार्य को विशिष्ट द्वैताद्वैतवाद की कहा जाता है। विशिष्ट द्वैतवाद के प्रतिपादक के नाम से रामानुजाचार्य को जाना जाता है। और निम्बार्काचार्य, निम्बार्काचार्य की अगर हम बात करें तो इन्हें द्वैताद्वैत, ध्यान देंगे, एक विशिष्ट द्वैतवाद है जो रामानुजाचार्य द्वारा किया गया था, जबकि द्वैताद्वैतवाद के प्रतिपादक निम्बार्काचार्य हैं। तो ये आपके कुल चार प्रश्न हैं, यहाँ से एक न एक प्रश्न आपसे एग्जाम में पूछे जाते हैं, तो आप ज़रूर हमें कमेंट करके बताएंगे ये जो इतनी एक्स्ट्रा फैक्ट दी जा रही है दस प्रश्न में, वो आपको कैसे लगते हैं।
चलते अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न है सातवां। सातवां कहता है, प्रथम आंग्ल मराठा युद्ध किसके शासनकाल के दौरान हुई थी? प्रथम आंग्ल मराठा युद्ध, मराठाओं के साथ और अंग्रेजों के साथ जो प्रथम युद्ध हुआ था यह हुई थी वॉरेन हेस्टिंग्स के समय में। वारेन हेस्टिंग्स के समय में प्रथम आंग्ल मराठा युद्ध हुई थी। वारेन हेस्टिंग के कार्यकाल की बात करें तो 1775 से यह सत्रह सौ बिरासी ईस्वी तक रहा था और इसी बीच सत्रह सौ बिरासी ईस्वी में प्रथम आंग्ल मराठा युद्ध के समय सालबाई की संधि, कौन सी संधि? सालबाई की संधि होती है। चलें अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न भी मोस्ट इंपॉर्टेंट है और भी भी आई करके इसे आप टिक करेंगे। प्रश्न कहता है, किस पत्रिका ने वर्नाक्यूलर प्रेस एक्ट का समर्थन किया था? ध्यान से समझेंगे, वर्नाक्यूलर प्रेस एक्ट का समर्थन किस पत्रिका ने किया था? तो पहले आपको बता दूं कि वर्नाक्यूलर प्रेस एक्ट ये कब आता है? 1878 में। 1878 ईस्वी में इसे लागू किया जाता है और इसका समर्थन किया था पायनियर पत्रिका ने। अगर हम बात करें वर्नाक्यूलर प्रेस एक्ट को पारित किसने किया था, तो पारित करने का काम करता है लॉर्ड लीटन, जबकि इसे निरस्त यानी कि समाप्त करने का काम कौन करता है? लॉर्ड रिपन करता है। तो ये दोनों पॉइंट को ध्यान रखेंगे। वर्नाक्यूलर प्रेस 1878 ईस्वी में लाई जाती है, जिसे पारित करने वाला जो गवर्नर था वह था लॉर्ड लीटन, जबकि निरस्त यानी कि समाप्त करने वाला जो था वह था लॉर्ड रिपन। लीटन और रिपन में दोनों फंसते हैं, तो लाया यानी कि ली, ली से लाया लीटन और ले गए यानी कि रिपन, एक याद रहेगा आपको, लाने वाला लीटन तो दूसरा याद रहेगा। अगला प्रश्न है आज का 9 नंबर। यहाँ से भी 4 से 5 प्रश्न आपको हम बताएंगे अभी, इसकी भी पोस्टमार्टम हम करेंगे। तो देखिए पहले प्रश्न जानते हैं कि जैन धर्म के तीसरे तीर्थकर का प्रतीक चिन्ह क्या था? तीसरे तीर्थकर, तो आपको पता होना चाहिए कि जैन धर्म में कुल 24 तीर्थकर हुए, तो आपको पहले ये पता होनी चाहिए कि तीसरे तीर्थकर हैं कौन। तो जैन धर्म के तीसरे तीर्थकर माने जाते हैं संभवनाथ। संभवनाथ का अगर प्रतीक चिन्ह की बात करें तो उनका प्रतीक चिन्ह है घोड़ा, ये ध्यान रखेंगे। अब अदर ऑप्शन की अगर हम पोस्टमार्टम करें तो आपको यहाँ दिख रहा है सांड। सांड जो है यह जैन धर्म के प्रथम तीर्थकर जो माने जाते हैं ऋषभ देव, उनकी प्रतीक चिन्ह है। हाथी की बात करें तो जैन धर्म के दूसरा, जैन धर्म के दूसरा जो तीर्थंकर हैं अजीतनाथ, उनकी प्रतीक चिन्ह कौन सी है? हाथी। और हिरन की बात करें तो जैन धर्म के सोलहवा, कौन से? सोलहवें जो तीर्थंकर थे शांतिनाथ। जैन धर्म के सोलहवें तीर्थंकर शांतिनाथ का जो प्रतीक चिन्ह है वह हिरन है।
एक और याद रखेंगे, जैन धर्म के अंतिम और चौबीसवें तीर्थकर जो हुए वह हुए महावीर स्वामी। महावीर स्वामी की प्रतीक चिन्ह की अगर हम बात करें तो इनका प्रतीक चिन्ह है सिंह। ठीक है, ये आपको यहाँ से पाँच से छः प्रश्न आपको दिए गए। चलते आखिरी प्रश्न की ओर। आखिरी प्रश्न है आज का, बृहदेश्वर मंदिर कहाँ स्थित है? बृहदेश्वर मंदिर जिसे बनाया कौन था? तो चोल काल में इसे बनाई गई थी। किस समय में? चोल समय में, चोल प्रशासन थी उस समय बनाई गई थी। और चोल शासक जो था राज प्रथम, राज प्रथम द्वारा बृहदेश्वर मंदिर को बनाया गया था जो कि तंजौर में स्थित है। ऑप्शन नंबर ए सही होगा। तो ये थे आपके कुल दस प्रश्न। यहाँ पे हमने पोस्टमार्टम के साथ लगभग 20 प्लस प्रश्नों को बताया है। तो आप आखिरी में आप कमेंट करके बताएंगे आपके टोटल कितने सही हुए। और चलते हैं कल का जो प्रश्न था, सेट नंबर टू का प्रश्न था, दूध का अपेक्षित घनत्व किस से मापा जाता है? सारे लोग का आंसर जो आया था वो बहुत अच्छा सही था। ऐसे ही डेली जितने प्रश्न दिए जाते हैं उसका कमेंट करते जाएं और अपना स्कोर भी बताते चलें। तो दूध का अपेक्षित घनत्व की बात करें तो इसे मापने के लिए हम लैक्टोमीटर का प्रयोग करते हैं, ऑप्शन नंबर सी। देखिए अगर हाइड्रोमीटर की, तो हाइड्रोमीटर में हम मापते क्या हैं? तो द्रव का अपेक्षित घनत्व को मापा जाता है। और हाइग्रोमीटर से क्या मापा जाता है? तो वायुमंडल की आर्द्रता मापने के लिए हम हाइग्रोमीटर का प्रयोग करते हैं। और ये रहा आज का प्रश्न, इसका आंसर आप कमेंट बॉक्स में करेंगे। और साथ ही साथ जिन्हें इसके बारे में जितनी ज़्यादा जानकारी होगी वो सारी जानकारी आप यहाँ लिख सकते हैं। प्रश्न है, चंदावर का युद्ध कब हुआ था? तो चंदावर का युद्ध के लिए आपको आंसर करना है। ऑप्शन है ग्यारह सौ इक्यानवे, ग्यारह सौ बानवे, ग्यारह सौ तिरानवे और ग्यारह सौ चौरानवे। तो आप सही आंसर करें और टोटल स्कोर आपके कितना है ये भी आप कमेंट में ज़रूर करेंगे। तो आज के लिए इतना ही। जो लोग दरोगा वाली बैच में ज्वाइन करना चाहते हैं वो हमारा एप्लीकेशन डाउनलोड कर लेंगे, नीचे लिंक दे दी गई है। साथ ही साथ आपको जितने भी इसके पीडीएफ दिए जाएंगे वो एप्लीकेशन पे ही मिल जाएंगे और हमारा टेलीग्राम व्हाट्सएप ग्रुप को ज्वाइन कर लेंगे, सभी का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दी गई है। और जो पिछले सभी वीडियोज है उसे आप देखते रहेंगे। ऐसे ही हम लेकर डेली आते हैं और जल्द ही जल्द ही हम 10 प्रश्न का डेली current affairs सीरीज भी शुरू कर रहे हैं, जहां पर आपको डेली 10 प्रश्न current affairs के टॉप 10 कराए जाएंगे। तो आज के लिए इतना ही, मिलेंगे अगले सेट के साथ अगले वीडियो में। तो हमारे साथ बने रहें। हमारे साथ जुड़ने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद।